कई सारे जो फैंस हैं वो जरूर निराश हो गए हैं कि भाई महेंद्र सिंह धोनी एज अ कैप्टन नजर नहीं आएंगे। टॉस पर जब वो नजर आते थे कई दफा कमेंटेटर उनसे पूछ लेते थे भाई क्या आपका लास्ट आईपीएल है, तमाम तरीके के डिस्कशन धोनी से हो जाते थे। पोस्ट मैच डिस्कशन भी महेंद्र सिंह धोनी से बतौर कप्तान हो जाते थे, प्रेस कॉन्फ्रेंसेज में तमाम सवाल पूछ लिए जाते थे। लेकिन अब चूंकि वो कप्तान नहीं है तो मीडिया इंटरेक्शन महेंद्र सिंह धोनी से बहुत ज्यादा नहीं हो पाएगा, ना फिर जर्नलिस्ट का ना ही ब्रॉडकास्टर्स का। तो महेंद्र सिंह धोनी से जो बातचीत हो जाती थी उनके फैंस के लिए वो थोड़े थोड़े छोटे छोटे वीडियोज ही हो जाते थे, वो अब आपको देखने नहीं मिलेंगे क्योंकि कप्तान की भूमिका वहां पर रुतुराज गायकवाड़ निभाते हुए नजर आएंगे। जो भी आपकी प्रतिक्रिया, आपके जो कमेंट्स है वो आप यहाँ पर लाइव लिख सकते हैं। इस डिसीजन पर आप कैसे देखते हैं रुतुराज गायकवाड़ को जो कप्तान बनाया गया है? और भी कंटेंडर इस टीम में कहे जा रहे थे, लेकिन चूंकि अजिंक्य रहाणे वो खिलाड़ी हैं जिनके पास कप्तानी का अनुभव है, लेकिन उम्र काफी ज्यादा हो चली है, तो अजिंक्य रहाणे उस कैप्टनसी की फिट में ज्यादा सही नहीं बैठते हैं। अगले साल मेगा ऑक्शन भी होना है, वहां पर आपके पास सिर्फ चार खिलाड़ी आप टीम में रख सकते हैं, बाकी आप खिलाड़ी बाहर से लेकर आ सकते हैं। लेकिन csk मैनेजमेंट ने यह तय किया है कि भाई किसी बाहर से लाकर खिलाड़ी को कप्तान बनाने से बेहतर है किसी ऐसे खिलाड़ी को जो कि टीम के साथ लगातार जुड़ा हो, एक इमोशनल अटैचमेंट हो और पूरी जो फैन बेस है उसका भी काफी ज्यादा सपोर्ट वहां पर हो। तो Ruturaj Gaikwad के साथ इस बार हमें देखने को मिलेगा कि कप्तानी की जिम्मेदारी वो करेंगे। काफी कुछ बदला है इस आईपीएल में मुंबई इंडियंस के लिए, जहां रोहित शर्मा जो आईपीएल के सबसे सफल कप्तान धोनी के बाद कहे जाते हैं, वो कप्तानी करते हुए नहीं दिखेंगे। महेंद्र सिंह धोनी अब कप्तानी करते हुए नहीं दिखेंगे। IPL 2024 वैसा नहीं है जैसा हमने पहले देखा, IPL 2023 तक था। परिस्थितियां काफी बदल गई हैं, चीजें बहुत बदल गई हैं। फ्यूचर को लेकर अब जो फ्रेंचाइजीज हैं वो सोच रही हैं। यही वजह है कि महेंद्र सिंह धोनी ने भी कहा कि चलिए भाई फ्यूचर की तरफ देखते हैं और गायकवाड़ को ग्रूम करते हैं। एक बार वो मेरे अंडर में खेले हैं, इस बार मैं उनके अंडर में खेलता हूं, बैक एंड सपोर्ट अपनी तरफ से पूरा गायकवाड़ को देता हूं। कोशिश उन्होंने की थी जडेजा के साथ भी है, लेकिन वो प्रयोग बहुत ज्यादा चल नहीं पाया था। अब ये देखना होगा क्या इस सीजन में भी ऐसा कुछ होता है, क्या अगर कुछ ऊंच नीच होती है, csk की टीम मैचेस नहीं जीत पाती है शुरुआती, तो क्या फिर महेंद्र सिंह धोनी वापस से कैप्टन के तौर पर वापस आने वाले हैं? हालांकि अभी फिलहाल ऐसा होता हुआ नहीं दिख रहा है। वो जडेजा थे, गायकवाड़ है, पैरामीटर्स बदले हुए हैं, काफी सोच समझ कर यह निर्णय किया गया है। कंटेंडर जडेजा भी थे वहां पर उनके पास कि भाई जडेजा भी बड़े सीनियर खिलाड़ी हैं, 2009 से 2008 से क्रिकेट खेल रहे हैं। पहला जो सीजन था वो भी राजस्थान के लिए 2008 से खेले हैं, तो एक तरीके के फाउंडिंग मेंबर हैं, बड़े पुराने खिलाड़ी हैं। लेकिन कप्तान उनको बनाया था 2022 के सीजन में, ज्यादा कुछ खास कर नहीं पाए, उसके बाद उनको कंसीडर नहीं किया गया है। भारतीय टीम की कप्तानी भी उन्होंने कभी नहीं की, वहां भी वो कप्तानी करते हुए नजर नहीं आते हैं। इस बार csk की तरफ से मौका था, लेकिन भाई csk में किसी युवा खिलाड़ी पर दांव खेलते हैं। Ruturaj Gaikwad को भविष्य का बहुत बेहतरीन खिलाड़ी कहा जा रहा है। ओपनिंग बल्लेबाजी करते हैं, भारत के लिए भी शतक लगा चुके हैं, मौके उतने ज्यादा मिल नहीं पाए हैं, लेकिन ये जो सीजन होने वाला है ये एक टर्निंग पॉइंट होने वाला है गायकवाड़ के लिए। जिस तरीके से गायकवाड़ इस सीजन में प्रदर्शन करने वाले हैं, बहुत हद तक वो डिपेंड करता है कि भाई csk की टीम को वो कहां लेकर जाते हैं। उनके ऊपर जो जिम्मेदारी है बहुत ही बड़ी है। कोई ऐसी वैसी टीम को आपकी कप्तानी करने को नहीं मिल रहा भाई। आप चेन्नई सुपर किंग्स के कप्तान हैं, उस लेगेसी के जो महेंद्र सिंह धोनी ने 2008 से लेकर अब तक बनाई है। इस टीम को कई खिताब अपने नाम उन्होंने अपने दम पर जिताए हैं और पिछला आईपीएल कौन भूल सकता है, रविंद्र जडेजा का वो आखिरी गेंद पर चौका लगाना, फिर उसके बाद महेंद्र सिंह धोनी का जडेजा को वो हक करना, गोद में उठा लेना, हर किसी को अब तक नजरों में ताजा है। तो महेंद्र सिंह धोनी ने फाइनली निर्णय लिया है कि भाई जो कप्तानी है अब वो मैं कप्तानी का जो भार है वो दे दूंगा मैं अब रुतुराज गायकवाड़ को। As an wicket keeper, as an batsman आपको खेलते हुए नजर आएंगे। हो सकता है ज्यादा फ्री, अब फ्री फ्लो से बल्लेबाजी करते हुए महेंद्र सिंह धोनी आपको नजर आए। जो कप्तानी का एक्स्ट्रा प्रेशर होता है, दबाव होता है, उसमें महेंद्र सिंह धोनी आपको अब उस रोल में नजर नहीं आएंगे। एक फ्री हिटर के तौर पर जिस तरीके से हमने पिछले सीजन में कुछ मैचेस देखे हैं, लेकिन फैंस की कंप्लेन ये रहती थी कि महेंद्र सिंह धोनी साहब बड़ा नीचे बल्लेबाजी करने आते हैं, जब आखिरी के दो या तीन ओवर बचते हैं तब धोनी को देखने को मिलता है। शायद इस बार उम्मीद की जाए, अब चूंकि वो कप्तान नहीं है तो वो वाली कंप्लेन भी आपकी दूर हो सकती है। महेंद्र सिंह धोनी आपको ऊपर बल्लेबाजी करते हुए भी इस बार सीजन में नजर आ सकते हैं। तो बड़ी खबर निकलकर जो आई है वो यही आई है कि महेंद्र सिंह धोनी ने चेन्नई सुपर किंग्स की कप्तानी छोड़ दी है। रुतुराज गायकवाड़ अब IPL 2024 में चेन्नई सुपर किंग्स के कप्तान होने वाले हैं। उनके ऊपर जिम्मेदारी होगी चेन्नई की टीम को आईपीएल का जो टाइटल है उसे डिफेंड करने की। शानदार तरीके से खेले, पिछला आईपीएल जीता, इस बार गायकवाड़ के ऊपर जिम्मेदारी कि भाई आपने जो टाइटल जीता है, जो बड़ी लेगेसी बनी हुई है, csk का आईपीएल में जो दबदबा है, महेंद्र सिंह धोनी उसकी बहुत बड़ी वजह है। लेकिन अब csk अपना भविष्य देख रही है। हो सकता है धोनी का आखिरी सीजन हो, इसके बाद आपको धोनी खेलते हुए नजर ना आए। तो अगर उनका आखिरी सीजन है तो गायकवाड़ भी चाहेंगे भाई एक गिफ्ट अपनी तरफ से कि धोनी को देना कि चलिए भाई हमारी तरफ से अब आपको एक गिफ्ट है, आपने बहुत csk को टाइटल जिताए हैं। अब गायकवाड़ बतौर कप्तान के तौर पर चाहेंगे कि अपनी तरफ से पूरी तरीके से वो पुश करें, बाकी धोनी का पूरा सपोर्ट उनके साथ रहने वाला है। टीम की बात करें, टीम भी काफी मजबूत नजर आती है इस बार भी, पिछली बार की तरह रहाणे हैं, शार्दुल ठाकुर को टीम में लेकर आए हैं, दीपक चहर हैं, जडेजा हैं, टीम बैलेंस है। महेंद्र सिंह धोनी हर खिलाड़ी से क्या कितना निकालना है उस बात से अच्छे से वाकिफ है, हर तरीके से उन्होंने अब तक ये किया है। इस बार जिम्मेदारी गायकवाड़ को दी है कि चलिए भाई आपकी कैप्टनसी स्किल्स पर हमें कोई डाउट नहीं है। एशियन गेम्स में आप टीम लेकर गए थे, वहां पर आप गोल्ड मेडल भी लेकर आए, शानदार कप्तानी उन्होंने वहां पर की थी, तो उनकी कप्तानी पर किसी को डाउट नहीं है। धोनी जिसे ग्रूम करते हैं, कहते हैं धोनी ने अगर आप पर भरोसा किया है तो आपके अंदर कुछ होगा। As an bowler, as an batsman, as an fielder हम बहुत सारे खिलाड़ियों के साथ दे चुके हैं, लेकिन अब as a captain Mahendra Singh Dhoni ने जो भरोसा किया है वो Ruturaj Gaikwad पर किया है। इस बार सीजन में देखने वाला, देखने वाली बात यह होगी कि Ruturaj Gaikwad किस तरीके की कप्तानी करते हैं।